क्या आपने कभी सोचा है कि अगर इंसान धरती से गायब हो जाएं या खत्म हो जाएं तो क्या होगा? आज के समय में इंसानों ने धरती पर एक तरह से कब्जा ही कर लिया है। हम अपने घर और शहर बनाने के लिए जंगलों को खत्म करते जा रहे हैं। हमने ऐसे हथियार बना लिए हैं जो धरती को खत्म कर दें। हम धरती को तो नुकसान पहुंचाते ही हैं, साथ ही बाकी सब जीवित चीज़ों को भी नुकसान पहुंचा रहे हैं। लेकिन जैसा कि हम सबको पता है, कुदरत अपना संतुलन बनाए रखती है और अगर हम इस तरह से छेड़छाड़ करते रहेंगे तो वह हमारा ही विनाश कर देगी। अगर सभी इंसान धरती से गायब हो जाएं तो सबसे पहले तो कुछ ही घंटों में धरती के सारे पावर सोर्सेस काम करना बंद कर देंगे, क्योंकि ज़्यादातर पावर सोर्सेस फॉसिल फ्यूल से चलते हैं, वह भी काम करना बंद कर देंगे। इतनी ज़बरदस्त कंजक्शन की कमी के कारण न्यूक्लियर रिएक्टर भी काम करना बंद कर देंगे। कुछ ही दिन बाद अंडरग्राउंड टनल और मेट्रो भी बंद हो जाएगी, क्योंकि उनमें पानी भर जाएगा या वहां बिना पंप की हवा की निकासी नहीं रहेगी। हमारे घरों में रहने वाले जानवर सबसे पहले मर जाएंगे, क्योंकि हमारे बिना उनके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं होगा। बड़े जानवर छोटे जानवरों को मार देंगे और केवल वह ही बचेंगे। हर तरफ जंगल राज होगा, क्योंकि भूख मिटाने के लिए और कुछ नहीं बचेगा। हमारे जाने के एक महीने बाद न्यूक्लियर रिएक्टर को ठंडा रखने के लिए डाला गया पानी भाप बन जाएगा। तब उन सब में हिरोशिमा में गिराए गए बमों से भी ज़्यादा बड़ा धमाका होगा। कई सालों तक रेडिएशन का खतरा बना रहेगा और जानवरों में कैंसर फैल जाएगा। लेकिन दुनिया इससे भी बाहर निकलेगी। अगले तीस साल बाद धरती के सब शहरों पर दोबारा पेड़ पौधे अपना कब्जा करने लग जाएंगे। पहले वो पेड़ उगेंगे जो कंक्रीट को तोड़कर भी उस पर बिछ सकें और उसके बाद ऊंचे ऊंचे पेड़ उनकी जगह ले लेंगे। उसके साथ ही जानवरों के लिए जगह बदलने लगेगी। जिन जगहों पर इंसानों ने कब्जा किया होगा वो फिर से जंगल बनने लगेंगे। लगभग पचास साल बाद धरती का तापमान भी ठंडा होने लगेगा। धरती की हवा भी ज़्यादा साफ होने लगेगी। प्रदूषण का असर खत्म होने लगेगा। हवा इतनी साफ होगी कि ज़्यादा दूरी तक देखा जा सकेगा। तीन सौ साल बाद धातु से बनी चीज़ें भी टूटना शुरू कर देंगी। आईफिल टावर हो या लोहे के पुल, सब टूटकर गिरने लगेंगे। सारे बिल्डिंग और घर भी टूटकर गिरने और बिखरने लगेंगे। जानवर और पंछी इन जगहों पर दोबारा अपना बसेरा घोंसला बनाने लगेंगे। पानी के बांध भी टूट जाएंगे और नदियां अपने पुराने बहाव के साथ बहने लगेंगी। अगले दस हजार साल बाद इंसानों की निशानियां सिर्फ पत्थरों की कलाकृतियों या ऐसी चीजें ही बचेंगी। अगले एक करोड़ साल बाद इंसानों के सबूत सिर्फ टूटे कांच के टुकड़े और पॉलीथीन जैसे ना नष्ट होने वाली चीजों से ही बचेंगे। अगले तीन से पाँच करोड़ साल बाद तो ये भी नहीं बचेंगे। तब हमारे द्वारा फैलाई गई गंदगी जैसे रेडियो एक्टिविटी भी नहीं बचेगी। तब नए जीव जो अपनी दिमाग की शक्ति विकसित करेंगे, उनके पास कोई सबूत नहीं होगा कि उनसे पहले भी कोई सभ्यता थी या नहीं थी। कुदरत हमारे बगैर भी अच्छे से फल फूल जाएगी, लेकिन हमें यह समझना चाहिए कि उसके बिना हम कुछ नहीं कर पाएंगे। हम जिस तरह से छोटी छोटी ज़मीनों के लिए जंग से अपनी धरती को बर्बाद कर रहे हैं, हो सकता है हमारी आने वाली नस्लें इसकी खूबसूरती कभी देख भी ना पाएं।